falahar बनाएंगे panchamrit स्टाइल में।
हम एक बड़े से बाउल में डालेंगे वन एंड हाफ कप मिल्क और इसमें मैं डाल रही हूँ बहुत ही गाढ़ी दही, वो भी टू टेबल स्पून के करीब। तो ये दही है, टू टेबल स्पून के करीब मैं इसमें डाल रही हूँ। और मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टेबल स्पून प्योर घी, घर का बना हुआ। शुद्ध घी शरीर को शक्ति प्रदान करता है, इसी बहाने से तो आप खा लेंगे।
घी खाने से बॉडी स्ट्रांग बनती है, आँखों की रोशनी तेज होती है और दिमाग भी तेज होता है।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ टू टेबल स्पून के करीब हनी। ये डाबर का हनी है।
वैसे तो इतना शहद काफ़ी है मिठास के लिए, लेकिन पंचामृत जब बनाते हैं ना तो उसमें थोड़ी सी शक्कर भी डालते हैं, तो हम थोड़ी सी शक्कर डालेंगे।
स्वाद के अनुसार आप इसमें शक्कर डाल लीजिए। अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। दही ज़्यादा मैंने नहीं डाली है, ये थोड़ा मीठा मीठा ही लगे इसके लिए मैंने दही थोड़ी कम ही डाली है। आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। इसमें शक्कर, दही, शहद तो अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, लेकिन घी नहीं मिक्स होता है। लेकिन आजकल गर्मी है तो देखिए थोड़ा पिघल गया है घी।
ये पंचामृत भगवान को चढ़ा सकते हैं और जब आपको खाना है तो इसमें फल डाल लीजिए। दो बनाना लिया और उसकी स्लाइसिंग की है, आप चाहें तो थोड़े छोटे टुकड़े करके भी डाल सकते हैं।
और तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं। और तुलसी के पत्ते आप डाल रहे हैं तो तुलसी के पत्तों को पहले धो लीजिएगा, फिर इसमें डालिएगा, मिक्स कर लीजिए।
तो लीजिए, तैयार है आपके लिए panchamrit wala falahar. ये पंचामृत वाला प्रसाद बांट भी सकते हैं और falahar में खा भी सकते हैं,
पेट भर के खा सकते हैं। कोई और भी दूसरा फ्रूट डालना चाहें तो डाल सकते हैं आप, क्योंकि फल तो vrat mei kha सकte hai. आप चाहें तो एप्पल डाल सकते हैं, आप चाहें तो फल के साथ ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं, काजू, बादाम, किशमिश। बहुत ही हेल्दी रहेगा और यदि ये खा लेंगे तो भूख नहीं लगेगी बहुत देर तक।
panchamrit wala falahar बनाना कितना आसान है। जब भी भूख लगे व्रत के टाइम पे आप तुरंत आसानी से बना सकते हैं और हेल्दी भी है।